साल 2023 इस साल को Team India के लिए ऐसे समराइज किया जाए कि ये साल Team India के लिए शानदार रहा तो ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। मतलब हमें पता है आप लोग भी क्रिकेट काफी ज्यादा फॉलो करते हैं। सभी cricketfans अभी भी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल और वर्ल्ड कप की फाइनल की हार से उभरे नहीं है। लेकिन हम क्यों कह रहे हैं कि Team India के लिए ये साल इंटरनेशनल क्रिकेट में काफी शानदार रहा, बताने वाले हैं इस वीडियो में, और जानने के लिए एंड तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए। विशाल स्वामी मेरा नाम है, Sportswallah देख रहे हैं आप। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ 26 दिसंबर से शुरू हो रहा टेस्ट मैच Team India के लिए इस साल का आखिरी इंटरनेशनल मैच होगा। ये Team India का साल 2023 का सिक्सटी सिक्स्थ मैच होगा। इससे पहले हुए 65 मैचों में भारतीय टीम ने 45 मुकाबलों में जीत हासिल की है। उससे महज 16 मैचेस में ही हार झेलनी पड़ी है। इस दौरान दो मैच ड्रॉ भी रहे और दो मैच नो रिजल्ट भी निकले। अब जाहिर सी बात है, Team India ने अपने इंटरनेशनल मैचेस तीन फॉर्मेट्स में खेले, टेस्ट, वनडे और टी ट्वेंटी आई। सबसे पहले बात टेस्ट रिकॉर्ड। Team India ने इस साल सिर्फ सात टेस्ट मैचेस खेले। उसने पाँच मैच में ऑस्ट्रेलिया और दो मैचों में वेस्टइंडीज का सामना किया। इन सात में तीन मुकाबलों में Team India को जीत मिली, वहीं दो मैचों में उसे हार का सामना करना पड़ा। इस दौरान दो मैच ड्रॉ भी रहे, यानी साल 2023 में Team India का टेस्ट रिकॉर्ड एवरेज ही रहा। अब टेस्ट में भले ही Team India का ये साल एवरेज रहा, लेकिन वनडे फॉर्मेट में इस साल Team India ने गजब का गदर मचाया। Team India ने इस साल टोटल 35 वनडे मैच खेले, जिसमें उसे 27 मुकाबलों में जीत मिली और महज सात मैचों में हार का सामना करना पड़ा। इस दौरान एक मैच नो रिजल्ट भी रहा, यानी लगभग हर पाँच मैचेस में Team India को चार में जीत और एक में हार मिली। अब वनडे फॉर्मेट के बाद बात कर लेते हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट की। तो भारतीय टीम ने इस साल तेईस टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस खेले। इस फॉर्मेट में Team India को इस साल पंद्रह में जीत और सात में हार मिली। एक मुकाबला नो रिजल्ट भी रहा। कुल मिलाकर यहाँ भारतीय टीम ने हर तीन में दो मुकाबले जीते और एक मैच में हार मिली। इतना ही नहीं, Team India ने इस साल दो आईसीसी टूर्नामेंट के फाइनल मुकाबलों में भी पार्टिसिपेट किया। सबसे पहले जून में उसने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल खेला और नवंबर में वो वर्ल्ड कप फाइनल में भी जगह बनाई। हालाँकि इन दोनों फाइनल मैचों में उसे हार का सामना करना पड़ा। इस तरह साल 2013 के बाद आईसीसी ट्रॉफी जीतने का सपना पिछले नौ साल की तरह ही इस साल भी महज सपना बन के रह गया। वैसे अगर इन सबको देखा जाए तो Team India ने इस साल शानदार खेल दिखाया है। Team India ने फाइनल्स में भी आ, मतलब फाइनल में भी खेले और वो भी एक नहीं दो दो। बतौर फैंस हमारी यही दुआ है कि इस साल जो ट्रॉफी जीतने का सपना अधूरा रह गया, अगले साल वो जरूर पूरा हो। आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। हमारी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो प्लीज लाइक करिए, हमारे Sportswallah पेज को फॉलो करिए और वीडियोस को शेयर करिए।